मोधी सरकार के जेम्स बॉंड माने जाने वाले अजीत डोभाल की सरकार में कितनी एहमियत है इस बात का अंदाजा आप ऐसी से लगा सकते हैं कि पियम मोधी ने उन्हें क्याबिनेट मंत्री का दर्जा दियाफा है राश्ट्रे सुरक्षा सलहकार जैसी एहम जिम्मेदारी सम्हाल रहे अजीत डोभाल का कश्मीर में भी खासा दखल है वानुच्छे 370 हटने के बाद से ही घाटी में मोधी सरकार के दूद बन कर काम कर रहे हैं यहीं वज़ा है कि घाटी में तनाव तो है लेकिन हिंसा और देश विरोधी गतिविधियां देखने को नहीं मिल रहे हैं पाकिस्तान और चीन के मुद्दे पर गहरी पकड़ रखने वाले अजीत डोभाल को मोधी सरकार ने अब और ताकत दे ली है अब से Cabinet Committee on Security यानी CCS या फिर काबिनेट के किसी भी प्रस्ताव में अगर सुरक्षा से जुड़ा कोई मामला होगा तो उसके लिए पहले NSA अजीत डोभाल की अनुमती लेनी ज़रूरी होगी सरकार ने कहा है कि ऐसे किसी प्रस्ताव को क्याबिनेट में पेश करने से पहले उससे जुड़ा नोट NSA के पास भेजना बहतर होगा इसमें आर्मी वेलफेर या जवानों से जुड़े मसले भी शामिल होगे मोधी सरकार की ओर से इसका सकती से पालन करने को कहा गया है हालां कि कैबिनेट सेकरेटरी की ओर से भेजे गए नर्देश में कहा गया है कि NSA को दिये गए अधिकार में पहले से ही ये बात शामिल थी लेकिन सूत्रों के मुताबिक अकसर NSA के पास cabinet note नहीं पहुँचते थे अब इसे प्रात्मिक्ता पर भेजने की परंपरा शुरू की जा रही है 25 जुलाई को भेजे गए नर्देश में ये भी कहा गया है कि इसके दाइरे में Cabinet Committee on Political Affair के वे सभी प्रस्ताव भी आएंगे जिनमें सुरक्षा से जुड़ी कोई बात होगी इसके अलावा मोदी सरकार की ओर से किसी भी प्रोजेक्ट की लागत रुपे में बताने को भी कहा गया है Cabinet Secretary ने सभी विभागों के Secretary को निर्देश दिया है कि किसी योजना का प्रस्ताव बना कर धन आवंटन की मांग रुपे में करे कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे भी होते हैं जिनकी लागत डॉलर में तैह होती है इसके लिए भी मोदी सरकार ने कहा है कि अगर किसी परियोजना में डॉलर या विदेशी मुद्रा लिखना जरूरी हो तो साथ में उस तारीक को रुपे की वैल्यू भी बतानी होगी सूत्रों के मुताविक कुछ क्याबिनेट मीटिंग में पीएम नरेंडर मोदी ने भी इस पर नाराजगी जताई थी जिसके बाद ये नोट भेजा गया है इसके अलावा किसी देश से कोई MOU या समझोता होने पर संबंधित मंत्राले को 15 दिनों के अंदर क्याबिनेट नोट के साथ आपचारिक मन्जूरी लेनी होगी मोदी सरकार के इन दोनों फैसलों के बाद अब प्रोजेक्ट की लागत जहां रुपे में बताना जरूरी कर दिया गया है वही सुरक्षा से जुड़े किसी भी प्रस्ताफ पर N.A.C. की अनुमती भी जरूरी कर दी है बता दें, N.A.C. अजीत डुभाल को देश का मश्वूर जासूस माना जाता है सर्जिकल स्ट्राइक की काम्याबी के पीछे उन ही का दिमाग माना जाता है और आज में देश के सबसे ताकतवर अन्नौकर्शा है कर दी की जाडना जास स्ट्राइक है ते मिनम आब उन की क की बार्लिमा जाडना इसांいや भींडी है लगज में रच्छानने अ मुझे की स्टिश् स्ट्राइक स्टिप पना मुझे परात रुडना मृजये धाडना जाडना Security इंपिताары where they are in the coastal area where they are born to me they start swimming in the indices right on the age of three or four because if you are a billionaire you run the risk of losing the billion I don't so because you that is your great strength that also is a great vulnerability unless you are very careful about it people can rob you only of what you have our biggest strength is our democracy our policy which is based on constitution our pluralistic society our big civilization heritage and as Robinson who had done a lot of research on that and the written the book why nations fall fail he has said in a code that who those who fail to ensure inclusive political economic social development tend to so these are this is very very important that our democracy is preserved it has got a lot of positive our constitution of our institutions of our launch all this is good but can't this democracy can be a weak democracy can this democracy necessarily lead us to the vision of yes it can if we are able to avoid something and that is what I would like to share since it's our biggest strength it also has got some inbuilt vulnerabilities one is this that it can become a soft power we can the democracies can tend to make a country a soft power and India cannot afford to be a soft power for next years it has to become a soft power with the with the ingredients of all the soft power but also the hard it because it will be compared to take hard dishes and it becomes soft power when you have to make compromises and you have to make compromises when your political survival takes precedence over the national interest so if India does not want to be have a democracy which is leads to a soft power choice India will have to have the governments which are stable which are decisive which are in power by their own right by the total mandate of the people a fragmented polity can considerably delay or even make it impossible for India to realize the dream because that polity will not be because the weak governments are unable to take hard decisions and in an economy i think is one of the biggest source of our strength today the world recognizes us as the world's fastest growing major economy and as i said by the 2030 will be 30 but believe me or can it go wrong it can go and if you want that it shouldn't go wrong there are certain things that we should avoid the populist measures should not take precedence over national requirements it's a temptation that is you take the things or you don't take you refrain from doing the things which are in the national interest but probably for a short time they may cause some pain to the people they may cause some hardship to the people you can be a populist by doing many things but when you have to take firm decisions difficult decisions in the larger interest of the nation even though they may not be very the populist if you fail to do that probably country will not be able to achieve its destiny it will not be able to realize its dream if you do not have in the whole of a country a one taxation system one law one system of governance another obviously the economy cannot this thing it can be only a smaller economy if it has got to be a big economy a mega economy a major economy we are talking about a 10 trillion 11 trillion economy you can't have a taxation system which is so fragmented that you have 20 miles and you have got a different type of a tax structure and tax debt but it is a a it might be a measure with a caution choice is whether you take a populist measure or you take a measure within the larger national interest see china is a communist company and see how much of the highway or any of these alibaba's or others how big corporates they become and how much the chinese government has supported them and china's global domination today economic domination today is not because of the chinese government companies it is because this chinese which are almost a government companies and that is what we would like that our private sector companies are almost the indian government companies they they pursue and perform and promote the indian strategic interest to that extent that probably we have got the basis and that is what that is what global corporates are doing india will need strong stable and decisive government for the next 10 years let there be no doubt about it to achieve our national political economic and strategic objectives it cannot be a fragment it has to be decisive weak coalitions will be bad for india democratic institutions must be strengthened rule of law must be adhered to with total commitment with religious commitment and countering the false and malicious propaganda and malicious propaganda should be taken on a war